जी हाँ दोस्तों, हमारे YouTube channel super exclamation tutorial पर आपका स्वागत है। आज हम यहाँ general ability test का कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे, जो आपके आने वाले examination NDA 2021 second, CDS 2021 second, SSC GD and MTS 2020 के लिए इंपॉर्टेंट साबित होगा। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। सवाल नंबर एक देखिए दोस्तों, भूकंप के एक ही समय पर आने वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो आपका होमोसिस्मल कहलाती है। भूकंप के एक ही समय पर आने वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा होमोसिस्मल कहलाती है। सवाल नंबर एक का जवाब हो जाएगा होमोसिस्मल। सवाल नंबर टू देखिए, सूर्य और पृथ्वी के बीच, सूर्य और पृथ्वी के मध्य न्यूनतम दूरी कब होती है? तो सूर्य और पृथ्वी के मध्य न्यूनतम दूरी आपका तीन जनवरी को होती है, इसलिए सवाल नंबर टू का आंसर आपका तीन जनवरी हो जाए। अब सवाल नंबर तीन देखिए दोस्तों, सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह आपका शनि है। और आपसे पूछ दे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह आपका बृहस्पति है, इसलिए सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह शनि होगा दोस्तों। सवाल नंबर चार देखिए दोस्तों, महाद्वीप जहां मानव से संबंधित सबसे अधिक जीवाश्म मिले हैं तो वह अफ्रीका महाद्वीप है जहां मानव से संबंधित सबसे अधिक जीवाश्म मिले, इसलिए सवाल नंबर चार का आंसर आपका अफ्रीका महाद्वीप हो जाए। अब सवाल नंबर पाँच देखिए, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस आपका तीन मई को मनाया जाता है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो यानी कि तीन मई, उसी को इंग्लिश में पूछा जाता है दोस्तों, when observed world press freedom day, तो उसका हो जाएगा तीन मई। अब सवाल नंबर छः देखिए दोस्तों, शरीर के किस अंग में आयोडीन संचित रहता है? तो शरीर के थायराइड ग्रंथि में है जो आपका आयोडीन संचित रहता है, इसलिए सवाल नंबर छः का आंसर हो जाएगा थायराइड ग्रंथि। सवाल नंबर सात देखिए दोस्तों, भारत में मिट्टी का मृदा का सबसे व्यापक और सर्वाधिक उपजाऊ प्रकार कौन सा है? तो आपका जलोढ़ मिट्टी सबसे अधिक व्यापक और सर्वाधिक उपजाऊ है, इसलिए सवाल नंबर सात का आंसर आपका जलोढ़ मिट्टी हो जाएगा। अब सवाल नंबर आठ देखिए दोस्तों, जीव विज्ञान के जनक के नाम से किसे जाना जाता है? तो जीव विज्ञान के जनक के नाम से आपका जीव विज्ञान के जनक के नाम से आपका अरस्तु को जाना जाता है, इसलिए सवाल नंबर आठ का आंसर आपका अरस्तु हो जाएगा। जीव विज्ञान के जनक अरस्तु को कहा जाता है। अब सवाल नंबर नौ देखिए दोस्तों, भारत में किस राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है? भारत में किस राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है? तो जवाब होगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश भारत का राज्य है जिसे चावल का कटोरा कहा जाता है। एक क्वेश्चन और आपसे पूछ दे, भारत के किस राज्य को धान का कटोरा कहा जाता है? तो भारत के छत्तीसगढ़ राज्य को धान का कटोरा कहा जाता है। ये भी अपने दिमाग में रख लीजिए, धान का कटोरा छत्तीसगढ़, धान का कटोरा छत्तीसगढ़ को कहा जाता है। छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना कब हुई थी? छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना आपका 2000 ईस्वी में हुई थी। छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ है? जयपुर। आप सभी पॉइंट को ध्यान में रखिएगा।
अब सवाल नंबर दस और अंतिम सवाल देखिए दोस्तों, भारतीय पुरातत्व के पिता के रूप में नामित व्यक्ति है। भारतीय पुरातत्व के पिता के रूप में नामित व्यक्ति अलेक्जेंडर कनिंघम है, इसीलिए आपका सवाल नंबर दस का आंसर आपका अलेक्जेंडर कनिंघम हो जाए। यदि आपसे पूछ दे where is the headquarter of archaeological survey of India, English में हम बोल दिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है, तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का मुख्यालय आपका न्यू दिल्ली में है। अगर हमारा ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक करिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो जय हिंद दोस्तों, अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं।